नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ और आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। मेरे पीछे जो आप ब्लैक कलर की सीट देख रहे हैं, इसको कहते हैं solar panel. बताने वाले ये बताते हैं कि बड़े काम की चीज़ है ये solar panel. इससे घर का अगर आप बिजली बचाना चाहते हैं तो आपके लिए काम आ सकती है, क्योंकि देश में ऊर्जा की कमी है। बिजली के रूप में जो ऊर्जा है उसकी काफ़ी कमी है, बिजली की संकट आने वाली है ऐसा बताया जाता है। तो ये बताया जाता है कि ये जो solar panel है वो तमाम चीज़ों के लिए सुविधाजनक हो सकता है। तो solar panel लगाने से आपके घर की बिजली को लेकर आपके, अगर आप कोई व्यवसाय करते हैं तो उसमें बिजली की कटौती या उससे बचत में आपकी आमदनी पर क्या असर पड़ेगा, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। यानी कि वो solar panel जो है वो कितने काम का है, इस पर चर्चा होगी। हम गांव में मौजूद हैं, पीछे देखिए खेत है, हरियाली है और खेत के बीच में है एक चक्की। और ये जो चक्की है वो ना डीजल से चलती है, ना पेट्रोल से चलती है, ना बिजली से चलती है। ये जो चक्की है वो चलती है solar panel से। तो ये solar panel लगाने से भैया को कितना फ़ायदा हुआ है, यही हम समझने आए हैं। कुसमई गांव है और भैया क्या नाम हुआ?
अमेरिका।
अमेरिका नाम हुआ?
हाँ,
अरे बड़ा अलग नाम है आपका। तो हमें भारत में मिल गए हैं अमेरिका। तो ये जो चक्की है भैया कब से चला रहे हैं?
हम चक्की 2011 से चला रहे हैं बिजली से, बिजली से।
2011 से बिजली से।
हाँ हाँ, डीजल इंजन है।
और ये जो रखे हैं वो डीजल के मशीन, उस पर कपड़ा डाल के बंद कर दिए, इतना महंगा हो गया।
डीजल जैसे मान लीजिए डीजल से इसमें जब हम सोलर से चला रहे हैं तो मोटर से चलाएंगे, जब मौसम खराब हो जाएगा मैं डीजल इंजन चालू करके चलाएंगे।
हाँ हाँ। वीडियो शुरू होने से पहले मैं भैया से पूछी कि बताइए भैया डीजल से चलाने में कितना बच जाता था, तो भैया कह रहे काहे कि डीजलवा 2 रुपये का है ना, इसीलिए कुछ बचत नहीं होता है, डीजल महंगा है तो कोई फायदा नहीं है।
नहीं है।
ठीक है, बिजली से जब ये मशीन चलाते थे तो एक महीने का खर्चा कितना आता था?
मेरा 5.5 किलोवाट का जब बिजली कनेक्शन था, मेरा 17,000 18,000 महीना बिल आता था।
हाँ।
जब हमारा 13 किलोवाट का बिजली हो गया, जब हमारा 40,000 महीना बिल आने लगा, जब हमको पिसाई ना कर नहीं पाएंगे तो हम गवर्नमेंट के पैसा के 40,000 कहाँ से देंगे? तो मैंने लाइन कटवा के मैंने सोलर लगवाया।
तो बिजली का बिल 40,000 रुपये आने लगा, जो आपके ऊपर बोझ बन गया।
हाँ,
तो आप बिजली का तार काटे और घर पे लगवा दिए solar panel.
solar panel लगवाया,
अच्छा, तो इससे कितना फायदा है?
सोलर से अच्छा फायदा है।
फायदा है।
हाँ
अच्छा, तो ये solar panel आपकी मशीन चला देता है, मतलब कोई दिक्कत नहीं आ रही?
हाँ, नहीं कोई दिक्कत नहीं, आज तक लगा हुआ है, अगस्त से लगा है।
कितना साल हुआ? अगस्त से।
हाँ,
तब से मशीन चलने में कोई दिक्कत?
नहीं कोई दिक्कत नहीं।
लोग कहते हैं बरसात में मशीन नहीं चल पाती है, चलता है।
नहीं बरसात में चलता है, जैसे जब काला बादल घेर लेता है तो नहीं चलता है, जब बारिश होता है सफ़ेद बादल हो जाता है तो बहुत बढ़िया चलता है।
अच्छा, मतलब बारिश में भी अगर बादल सफेद है तो चलेगा, बस अंधेरा नहीं होना चाहिए।
चलेगा। हाँ, अंधेरा नहीं, काला बादल रहेगा नहीं चलेगा, नहीं दिन में चलेगा।
तो रात में नहीं चलेगा, दिन में ही चलेगा।
ये कितना वाट बिजली पैदा कर रहा है?
16 किलोवाट का।
16 किलोवाट बिजली पैदा कर रहा है। तो जब आप नहीं रहते हैं तो चाची चला लेती हैं?
हाँ, चला लेते हैं, हमारे घर भर चला लेते हैं।
सब बच्चे उच्चे, बूढ़ा उड़ा सब।
हाँ, सब कोई चला, सब कोई वो नहीं चला, लाइन से चला लेते हैं।
नहीं तो एक दादी है वो भी अभी मशीन, अभी देखी मैं वो उसको पलट रही थी गेहूं।
हाँ, जैसे लाइट से चला लेते हैं, सोलर से नहीं अभी तक।
क्या डर लग रहा है?
अरे मान लो जानकारी नहीं उनके बाद, मान लो झूठे बुजुर्ग हो गए हैं, मान लो कपड़ा लत्ता फसल के डर रहेला।
हाँ, तो बिजली से और सोलर में क्या अंतर है?
अरे सोलर से हमको दिन भर चला रहे हैं, अब बिजली रहता रात को चलाना पड़ता।
हम्म
अब हम दिन में चला लेते हैं, रात को हम रेस्ट हमें मिल जाता है,
हम्म।
यही फायदा है।
अच्छा, ये जो सोलर है इससे आपका ऐसे देखने में तो 40,000 रुपये बच रहा है कि मतलब बिजली का बिल 40,000 आता था तो 40,000 बच जा रहा है, लेकिन ये जो लगवाए हैं उसमें कितना पैसा लगा है?
हाँ हाँ हाँ, इसमें लगाए हैं 2,16,035 रुपया डाउन पेमेंट देखा,
2,16,000 एक बार में देना पड़ा है डाउन पेमेंट करना,
35 रुपया डाउन दिया है। और हमारा EMI बना है 16,019 रुपया का EMI बना है, 16,019 रुपया देना है।
एक महीने में 16,000। ऐसे भी देखिए तो ऐसे आता था 40,000 रुपये और अब आ रहा है 16,000 रुपये जो किस्त है। तो कितने साल का किस्त है आपका?
60 महीना का, 5 साल का, 5 साल का है,
5 साल का। तो 5 साल में आपका ये फ्री हो जाएगा जब तक चलाइए चला पाइए।
फ्री हो जाएगा। हाँ, 25 साल का वारंटी है इसका,
अच्छा, ये solar panel 25 साल की वारंटी।
वारंटी है।
अगर उसमें कुछ भी गड़बड़ी होता है तो आप फोन करते हैं तो आते हैं लोग कि नहीं?
हाँ, अभी तक कोई परेशानी नहीं हुआ है, नहीं हुआ है, नहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ है।
कोई परेशानी नहीं, कोई दिक्कत? अगर फोन करेंगे तो आएंगे कि नहीं?
अरे भाई, कंपनी वाले आएंगे नहीं।
जब दिक्कत आएंगे।
हाँ, अरे मान जो बिजनेस किया है वो आए, गड़बड़ होगा तो हमारा नहीं आएगा, फिर दोबारा कोई लगवाएगा नहीं।
हाँ हाँ।
वो तो कंपनी वाले एक चक्कर फ़ोन करने में 1 से 2 दिन में आ जाएंगे।
कहाँ से लगवाए?
बनारस सा
बनारस से लगवाए। तो कैसे पता चला है आपको इनके बारे में?
मैं 5 साल पहले से हम यूट्यूब पर मैं रिसर्च किया तो देख लगाने के लिए हमारे बीबी का है, मान लीजिए नहीं चलेगा तो पैसा डाउन हो जाएगा, मान आगे बगल में लगाएगा तब लगवा लेना।
अच्छा, हाँ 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 हाँ
तो मैंने भटगावा पर गिरीश विश्वकर्मा के यहाँ गए, मैं देखें तब हाँ नया ग्रीन एनर्जी लगा, तो मैंने उसका जाके देख देख के आके मैं तब अपना लगवाए।
हाँ हाँ, उनके यहाँ ग्रीन एनर्जी लग गया था, solar panel. हाँ। तो देखिए ये गांव है और गांव के लोग भी इस बात से परिचित हो चुके हैं कि बिजली का बिल हो गया है महंगा और डीजल हो गया है उससे भी महंगा। तो ऐसे में अगर आपको आमदनी में कुछ पैसा बचाना है तो आपको solar panel लगवाना है और solar panel लगवाने से आमदनी में बचत हो जाता है। डीजल जो है उससे डीजल का खर्चा बच जाता है, बिजली का खर्चा बच जाता है और इसका जो आवाज़ है उससे भी छुट्टी मिल जाती है।
हाँ, बढ़ जाता है। हाँ, छुट्टी हो जाता है, बहुत आवाज़ देता है।
भाई चलता है तो दिक्कत होती है, धड़ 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 धड़।
हाँ,
अभी उससे शांति है।
हाँ, शांति है।
और वो चाची हैं, थोड़ा उनसे बतियाते हैं, क्योंकि अमूमन ये सब चीज़ें जो नई होती हैं उसमें औरतें जो है वो पहले मना करती हैं। तो चाची डर लग रहा था ये पैनल लगेगा तो इतना बड़ा मशीन चल पाएगा कि नहीं?
नहीं।
नहीं भैया तो बता नहीं कि डर रही थी आप।
हम्म।
अच्छा, आप सोच रही थी कि पैनल से ये मशीन चल जाएगा, ऐसा आपको पता था?
हाँ।
हाँ
हाँ, जैसे कई ठाई लगल रहल है, हमन के पता कर लेहनी तब लगावे के अथी करी।
हाँ हाँ। पहले डेरात रहलू ने जब कई जनी,
हाँ, पहले हमन के कहनी पहले दू एक जगह देख लेल जाई तब लगावल जाई।
हाँ, तो एक दो जनी जब लगौना उनका मशीन चले लगल तब लगवैलू।
हाँ। हाँ, लगवा लेनी।
फायदा है?
हाँ, फायदा बा।
फायदा है। कितना फायदा है?
अब बहुत जैसे अपन घर खर्चा चल जाता, ओकर किस्त दिया जाता तो उ फायदा बा।
और कुछ साल बाद फ्री हो जाएगी।
अब कुछ साल के बाद फ्रीये बा।
तो ये है, लोग कहते हैं विकसित भारत, तो ये है विकसित भारत की तस्वीर कि गांव के बीच में, खेतों के बीच में अब solar panel नजर आने लगा है। ये solar panel बड़े काम की चीज़ है, क्योंकि अगर आप solar panel से बिजली उत्पाद करते हैं, बिजली बनाते हैं, और बिजली से अगर आप अपना ये ऐसे atta chakki machine, तेल पेरने की मशीन, धान कूटने की मशीन, ये सब अगर आप चलाते हैं तो आप देश में जो सीमित संसाधन है, जैसे डीजल, जैसे बिजली, जैसे पेट्रोल, जो कई सौ सालों में बनते हैं, उन सभी चीज़ों को बचा सकते हैं solar panel से। क्योंकि वैसे भी सूर्य है, सूर्य तो अपना तेज बढ़ा ही रहा है, हर गर्मी में सूर्य का ताप बढ़ता ही जा रहा है, और सूर्य का ताप जितना बढ़ेगा solar panel से बिजली उतनी बढ़ती जाएगी। तो ऐसा solar panel लगवाइए और मस्त एसी चलाइए, बिजली का बिल नहीं आएगा। अब भैया ये बताइए कि ये चलने में दिक्कत नहीं आता है?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं है।
ठंडी में कैसे चलता है?
ठंडी में तो लेट करके चलता है।
हैं, आप जब लगवाएं तब से ठंडी पड़ा है?
ठंडी पड़ा तभी चला है, चला है।
हैं? चला है।
हाँ।
हाँ, इतना बड़ा मशीन खींच लेता है ठंडी में?
हाँ, खींच लेता है, खींच लेता है।
हाँ, कितना घंटा चलता है?
24 ठंडी में हम 10 से 11 बजे चलाते हैं और 3 बजे ले चलता है।
तो ये बताओ, ये solar panel लगवावे के चाहिए कि नहीं लगवावे?
लगवाए चाहिए।
का फायदा?
अरे मान लो हम बिजली कनेक्शन कराते हैं, गवर्नमेंट हमको कुछ कुछ 1 रुपया नहीं देगा। हम solar panel लगवाएंगे तो हम जब EMI किस्त भर लेंगे वो solar panel हमारा फ्री हो जाएगा 25 साल।
25 साल तक।
तो मान लो हम 25 साल जब हम गवर्नमेंट हमको 1 रुपया देगा नहीं, हमें 5 साल भर दे लेते हैं किस्त, तो उसके बाद 20 साल तक तो हमें फ्री रहेगा। जो रुपया कमाएंगे किसी को देना नहीं है।
तो एक महीने में कितना कमा लेंगे अगर आपको बिजली और सोलर का खर्चा ना देना हो तो?
तो वो एक महीना में हम 30,000 से 35,000 कमा लेंगे,
तो 5 साल बाद आपका 35,000 रुपये बच जाए।
बचेगा।
तो इसीलिए आज मेहनत कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी खत्म हो जाए।
मेहनत कर रहे हैं, ख़त्म हो जाए।
तो ये आइडिया कौन दिया भैया? इतना दिमाग कहाँ से आया? लोग कहते हैं गांव में लोग बहुत सीधे होते हैं, इतना समझ नहीं पाते हैं।
नहीं, हम 5 साल पहले से हम लगवाने चाह रहे थे, तो हम लोग देखे नहीं।
कहाँ कौन बताया ये कि ऐसे सोलर लगवा लो?
हम यूट्यूब पर हम रिसर्च किया,
यूट्यूब पे देखे।
यूट्यूब पर मैं रिसर्च किया, मैं देखें तो हम ये सोचे भाई हम 7 लाख रुपया हम लगवा रहे हैं सोलर, ना चले तो हमारा पैसा डूब जाएगा।
हाँ हाँ वही तो।
तो हम हमारी बीवी का ही आपको देख लीजिएगा बगल में, तब लगवाना।
हाँ
तो मैं गिरीश बाबा के यहाँ गए, मैं लगा था प्लान, मैं जाके वहाँ देख के आए, तब अपना लगवाए चला, तब अपना लगवाएं।
हाँ, उनके यहाँ लगा। हाँ, तो मशीन चल रहा था उनका। और सिर्फ इनके छत पे यहाँ solar panel नहीं है, ये कुसमही गांव है और सिर्फ इनके छत पे नहीं है, इनके छत पर देखिए, उनके छत पर देखिए। तो ये लोग जो है, जो अगर आप व्यवसाय करना चाहते हैं, कोई छोटा व्यवसाय जिसमें आपको बिजली की ज़रूरत पड़ती हो, जैसे atta chakki machine, गेहूं पीसने की मशीन, तेल पेरने की मशीन, इस चीज़ के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरी बात ये कि बहुत सारे लोग इस तपती धूप में एसी चलाते हैं। क्यों? क्योंकि इस तपिश को बर्दाश्त नहीं कर पाते तो वो एसी चलाते हैं। और जिस जिसके घर में एसी है उसको पता होगा कि बिजली का बिल कितना बढ़कर आता है एसी लगवाने से। तो अगर आपका बिजली का बिल ज़्यादा आ रहा है, आप उससे परेशान हैं, तो ऐसा सीट जो है अपनी आवश्यकता अनुसार लगवा सकते हैं। आपका कितना सीट लगा है भैया?
हमारा 30 को लगा पैनल, हाँ
30 को। उससे कितना कितना वॉट आता है?
16 किलो वाट आता है।
16 किलो वाट आता है। तो भैया को 16 किलो वाट की ज़रूरत थी तो इन्होंने 30 पैनल लगवाया। अगर आपको कम किलो वाट की ज़रूरत पड़े, आपका खर्चा 4 का हो, 6 का हो, 8 का हो, आप उस अनुसार अपना ये जो है solar panel लगा सकते हैं। तो ये दादी हैं, इन्होंने अपने बच्चे का नाम अमेरिका रखा है। और अमेरिका विकसित देश इसलिए है क्योंकि वो नए नए आइडियाज़ को इस्तेमाल करता है। और अमेरिका भैया ने भी एक नया आइडिया इस्तेमाल किया है, वो है ये solar panel. बाकी solar panel से जुड़ी और जानकारी अगर आप जानना चाहते हैं, ये कैसा आपके लिए मदद कर सकता है, तो स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है उनसे आप कांटेक्ट करके अपनी जानकारी ले सकते हैं। बाकी ले देकर ये solar panel तमाम चीज़ों के लिए लाभदायक हो सकता है। ये जब आप डीजल जलाते हैं तो इससे एक धुआं निकलता है, कार्बन मोनोऑक्साइड, वो प्रकृति को नुकसान पहुंचाता है। इसकी आवाज़ से ध्वनि प्रदूषण होता है। अगर आप बिजली का इस्तेमाल करते हैं तो बिजली अपने आप में ही बहुत सीमित है। सरकार पहले ही बता चुकी है कि बिजली बहुत सीमित है और उसको बचाने के लिए हमें प्रयास करना चाहिए। तो ऐसे में लगभग लोग जो है वो solar panel की तरफ बढ़े, इसलिए सरकार तमाम नियमों को बना रही है। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। एक खूबसूरत से गांव कुसमही में मेरा आना हुआ। मुझे ये ग्रीन से ये solar panel दिखा तो मैंने सोचा आपको भी दिखाते हैं।